किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। ये जो मेरा पौधा आप देख रहे हैं, आप इसे थोड़ा क्लोज से देखिए कि ये पौधा मैंने दिसंबर 2020 में लगाया था और इसकी बढ़वार दिस अभी जो जनवरी फरवरी तक थी, यहाँ तक थी। ये पत्ती देखिए, ये मजबूत हो चुकी है। लेकिन आप सभी पत्तियों का रंग देखेंगे तो जो पुरानी पत्तियां हैं गिरने वाली हैं, ये देखिए एक आध जो पीली हो गई है, लेकिन अमूमन सब की सब हरी हैं। ये जो पत्तियां निकली हैं यहाँ से एक दो तीन चार पाँच अभी तक, ये इसी वर्ष फरवरी और मार्च माह की पत्तियां हैं और आप देखिए कि इन पर कोई भी रोग नहीं है, बिल्कुल स्वस्थ हैं और हरी भरी हैं। ये देख लीजिए, ये देखिए, किसी पर भी कोई रोग नहीं है। इस समय आपके आसपास हरियाई कम होने लगती है, फसलें पकने लगती हैं और जो कीट हैं वो बाग की तरफ आकर्षित होते हैं। ये मैंने पिछले वर्ष भी बताया था। क्यों होते हैं कि जो हरियाली है वो इस समय बाग देखिए, ये धवल का पौधा है और यहाँ पर इसमें ये कलियाँ भी आ गई हैं।
इस पौधे को भी नहीं।
देखिए एक दो, दो पत्तों पर इसमें कलियाँ भी आ गई हैं, लेकिन सभी पत्ते कितने हरे भरे हैं। ये इसका कारण क्या है किसान साथियों? मैंने अभी पिछली वीडियो में बताया था कि मेरे फार्म पर Gaumata आई है और मैंने Gaumata के जो गोबर और मूत्र होता है उससे विभिन्न प्रकार के प्रोडक्ट बनाने शुरू किए हैं। इन पौधों पर अभी तक इस वर्ष मैं दो बार स्लरी का स्प्रे अगर स्प्रे करते हैं तो आपके पौधों को खूब नाइट्रोजन मिलती है और बहुत ही हरे भरे होते हैं।
स्लरी के करवा चुका हूँ।
लेकिन इसके साथ साथ जो बहुत हरे भरे होंगे ये थोड़ा कीटों को भी आकर्षित करते हैं। देखिए ये जो है ये एक ब्लैक एफिड रोग है, आप अपने पौधों को ध्यान से देखते रहिए। या तो इस समय इस प्रकार कोई कीट नज़र आएगा या आपको जो पत्ते खाने वाले हैं ग्रास ऊपर नज़र आएगा या मकड़ी नज़र आएगी। इनका क्या इलाज है? वो इलाज हम अभी तक केमिकल के रूप में करते आए हैं। जैसे हम किसी भी इंसेक्टिसाइड का उपयोग करेंगे, उसमें चाहे वो एसिटाप्रिमाइड हो, चाहे वो प्रोफेक्स सुपर हो, चाहे वो रोगोर हो, चाहे वो एम्प्लीगो हो, चाहे वो अलीगा हो, विभिन्न प्रकार के जो इंसेक्टिसाइड हैं वो तुरंत ही इन कीटों को समाप्त कर देते हैं।
मुझे कुछ भाई ये कहते रहते हैं कि त्यागी जी आप हमेशा वो केमिकल पर बात करते हो। किसान साथियों, जब मैंने ये समझ आया कि बाग इतना आसान नहीं है, तो मैंने इसको पूर्ण रूप से व्यवस्थित करने का कार्य किया। धीरे धीरे अपना पहले एक सिस्टम बनाया और उसी का परिणाम स्वरूप मैं एक गाय लेकर आया। अब मैं धीरे धीरे इसे एक से दो वर्ष में पूर्णतः जैविक कर दूंगा। और जो मेरा एक छोटा बाग है जिसे मैं अक्सर दिखाता हूँ, उसमें पूरी तरह जैविक का कार्य चल रहा है इस वर्ष से। अब इसके लिए क्या किया है, जो हमारे जैविक उत्पाद हैं वो एक प्रिवेंटिव यानी पहले से सुरक्षा का कार्य करते हैं। अगर बीमारी आ गई और तब आप जैविक करने लगे तो आपकी फसल को काफ़ी नुकसान हो चुका होगा, चाहे वो नीमाटोड हो या जड़ गलन हो, जड़ का रोग हो, या पत्तों पर कीट हो या कोई और बीमारी हो। आज मैं इसमें से एक उत्पाद बताता हूं आपको। वो उत्पाद मैंने कई जगह वीडियो देखकर और लोगों के देखकर उस पर मनन कर कर के इसका क्या फ़ायदा होगा। मैंने एक बार दस पत्तियों का रस भी बताया था और वो वेस्ट डिकम्पोजर से बनाया था, लेकिन एक बार मेरे यहाँ इल्ली आ गई और मैंने उस पर हंड्रेड परसेंट का स्प्रे कर दिया था, लेकिन वो इल्ली नहीं मरी थी। उस इल्ली पर उसका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा था। इसका अर्थ ये हुआ कि जब बीमारी आ जाती है तब ये कार्य नहीं करते। इसका मतलब ये था कि या तो उसमें कुछ कमी रह गई या ये पूरा प्रिवेंटिव है। देखते देखते मैं पहुंचा डॉक्टर वोहरा जी की वीडियो पर, और राजीव दीक्षित जो मेरे फेवरेट हैं, जहां से सब इस ज्ञान की जो कहीं भी किसी की भी वीडियो ले लो उसमें कहीं ना कहीं उसका अंश जरूर मिलेगा। तो मैंने उस दस पर्णी अंश, जिसे दस पर्णी अंश भी कहते हैं, पत्तियों का रस भी कहते हैं, उसमें मैंने दस चीज़ें मिलाई। धतूरा, भांग, नीम, आखा, मदार और इस तरह के चिरचिटा, इस तरह की दस पत्तियां ली मैंने। लगभग दो से तीन किलो तोला नहीं था। उनको लाकर अच्छी तरह मैंने धोया। धोने के बाद उनको बारीक कटवाया और मैंने एक ड्रम में 200 लीटर के उनको भर दिया। ड्रम करीब आधा हो गया। उसके बाद उसमें मिलाया मैंने एक किलो हरी मिर्च, एक किलो लहसुन, एक किलो अदरक और एक किलो प्याज। इन्हें कूट कर अच्छी तरह बारीक पीस कर इन्हें कूट कर मैंने उसमें डाल दिया और जो स्थान था बाकी उसमें पानी भर दिया, केवल पानी, मैंने पानी भर दिया उसमें। पानी भरने के बाद मैंने उसे कपड़े से टाइट कर दिया और बिल्कुल बंद कर दिया।
और कहते तो यह है कि एक महीने में उनके सब तत्व एक्सट्रैक्ट हो जाते हैं, यानी पानी में आ जाते हैं, लेकिन मैंने उसे दो महीने तक रखा। बीच में एक दो बार खोल कर देखा तो बड़ी अच्छी महक आती थी उसमें से। उसका स्प्रे जब वो तैयार हो गया तो 20 लीटर की टंकी में मैंने 500 ml डलवा कर स्प्रे कराया इन पर। और आप देखेंगे कि मुझे इसमें ये देखिए एक ये जो ये काला काला सा है, ये ब्लैक एफिड रोग आता है, ये देखिए किसी पर आया होगा। और अभी परसों मैंने फिर कराया था इन पर और ये ख़त्म हो चुका है। अगर आप इस समय प्रत्येक पंद्रह दिन में एक स्प्रे इसका कर देंगे, मेरे पास जो तैयार हुआ था वो लगभग 130 से 40 लीटर तैयार हुआ था। अपने बाग में रोज़ घूमता हूँ और इस बात का निरीक्षण करता हूँ कि क्या मेरी पत्तियों में कोई रोग है। अभी तक मुझे कोई मकड़ी, कोई कीड़ा कुछ नहीं मिला। जैसे ये दिखाई दिया था, ये जो मुझे था ये इस तरह का, ये सब जो है ना देखिए ये मर चुके। अगर कोई आएगा भी तो वो मर जाएगा, क्योंकि ये एक जहर का काम करता है।
जो भाई।
बरसात की फसल ले रहे हैं, उन्होंने कटिंग की होगी और इस टाइम जो नए नए पत्ते निकलते हैं इनकी तरफ भी कीट आकर्षित होते हैं। इन पर भी आप इसी प्रकार प्रयोग कर सकते हो। आधा लीटर 20 लीटर की टंकी में मिलाइए, इस रेशो में मिलाइए और इन पर करिए, आपके इंसेक्टिसाइड का खर्चा बचेगा। कर कर देखिए, थोड़े पौधों पर कर कर देखिए। अभी तक मैंने इस वर्ष इन पर दो स्प्रे करा चुका हूँ, मैंने किसी भी इंसेक्टिसाइड का स्प्रे अपने अमरूदों पर नहीं किया है। अब ये कैसा दिखता है मैं आपको ये बता दूँ। ये जो है ये वो पत्तियों का रस है। अगर आप इसे देखेंगे इसमें से लहसुन की, अदरक की, प्याज की, सभी चीज़ों की खुशबू आ रही है। देखिए ऊपर से ऐसा दिखाई देता है। ये एक तरह से पॉइजन है इन कीड़े मकोड़ों के लिए, और इसको आप सावधानी से करें, पहली बार कम करें। अगर आपको इसका असर कुछ कम लगता है तो थोड़ी सी मात्रा बढ़ा सकते हैं। हो सकता है मेरा ये डाइल्यूट बना हो, क्योंकि जब भी हम कोई उत्पाद बता बनाते हैं तो उसमें जो इंग्रेडिएंट पड़ते हैं, जो तत्व पड़ते हैं, उनकी निश्चित मात्रा होनी चाहिए। लेकिन हो सकता है कभी हमें दो किलो की बजाय धतूरा डेढ़ किलो मिला हो या नीम कम रह गया हो, तो इस प्रकार से आप उसकी मात्रा थोड़ी बढ़ा सकते हैं, पर शुरू में कम रखें। डॉक्टर वोहरा तो 300 ml से रिकमेंड करते हैं कि 300 ml करिए। अभी तक मुझे इसके अच्छे परिणाम मिले हैं और इसमें मैंने केवल पानी में ये कार्य किया है। किसान साथियों, ये था मेरा एक कदम और जीवामृत और स्लरी के बाद में जो पेस्ट के लिए है, जो इंसेक्ट्स आते हैं उनके लिए। वीडियो में मैं बताऊंगा एक ऐसा बायो एजेंट्स का मिक्सचर जो विभिन्न प्रकार के पत्ते खाने वाले और कीटों से आपके पौधों की सुरक्षा करेगा, पूर्णतः जैविक है, उसको देखना न भूलिए। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।